Welcome back dear subscribers. तो आज मैं आपको telegram के एक ऐसे सीक्रेट बोट के बारे में बताने वाला हूं जिस बोट से आप अपने फोटो को एडिट करवा सकते हो। सिर्फ फोटो एडिट नहीं, आप उस बोट से अपने फोटो के कपड़े तक चेंज करवा सकते हो। सिर्फ कपड़े ही नहीं, हर एक चीज़ को आप अपने फोटो में एडिट करवा सकते हो, वो भी ऑटोमेटिकली। आपको मैनुअली कुछ भी करना नहीं पड़ेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना, बहुत ही पावरफुल बोट के बारे में बताने वाला हूं और बहुत ही कम लोगों को telegram के इस बोट के बारे में पता है। तो चलिए सबसे पहले हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो bots का यूज करके हम अपने फ़ोटो को एडिट करने वाले हैं telegram में। तो आपके पास telegram ऐप होना चाहिए। अगर आपके पास telegram ऐप नहीं है तो आप इसे गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो। ये बिल्कुल फ्री ऐप है। देन आपको इसे ओपन करना है और अगर आप इसे पहली बार यूज़ करो तो आपको इसमें लॉगिन करना पड़ेगा, मतलब कि अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो आप अकाउंट बना लेना, काफ़ी ज़्यादा सिंपल होता है, आप बना सकते हो। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कैसे आप उस बोट का यूज़ करके अपने फ़ोटोज़ को एडिट कर सकते हो, ठीक है। तो आपको सिंपली से यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर आ जाना है और आपको यहाँ पे पहले सर्च करना है P H O T I F Y forty five, ठीक है। ये आपको सर्च करना है। स्टार्टिंग में ही आपके सामने फोर्टी फाइव ए आई आ जाएगा। देन इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। देन आपको यहाँ पे स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है सो डेट कि ये जो बोट है वो एक्टिवेट हो जाए। तो स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे अपना इमेज को अपलोड करना है, जिस इमेज को आप एडिट करना चाहते हो। तो जस्ट इस वाले बटन के ऊपर आप क्लिक करके आप यहाँ से अपने फ़ोटो को अपलोड कर सकते हो। क्लिक कर लेना है। फिर जो फोटो आप एडिट करवाना चाहते हो उसे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं इस वाले फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ, फिर सेंड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपका जो फोटो होगा वो यहाँ पे अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और ये अपलोड हो जाएगा। अब उसके बाद आप इस एआई की मदद से या फिर इस बोट की मदद से अपने फ़ोटोज़ को एडिट करवा सकते हो। दो तरीका है। एक तो आपको यहाँ पे एक मेन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करके कोई एक कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है जिस थीम में आप अपना फ़ोटो को एडिट करवाना चाहते हो। जैसे कि मैं क्रिसमस को सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि एक फेस्टिवल के थीम में हमारा जो फ़ोटो वो एडिट होके हमें मिल जा रहा है। आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज हो चुका, क्लॉथ से चेंज हो गया, फेस्टिवल का थीम यहाँ पे हमारे फ़ोटो में आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अपने फ़ोटोज़ को जनरेट कर सकते हो। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद सेव टू गैलरी के ऊपर क्लिक कर देना है, सेव हो जाएगा। ओके, तो मेन्यू से कैसे फ़ोटो को एडिट किया जाता है वो आपने यहाँ पे सीख लिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ आप खुद से अपना फ़ोटो को कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हो, मतलब कि जिस तरह का आप अपना फ़ोटो को बनाना चाहते हो वैसा आप बना सकते हो।
लाइक मैं यहाँ पे ब्लैक शर्ट में अपना फ़ोटो को चाहता हूँ और क्लब में खड़ा हुआ रहना चाहिए तो वो लिख देता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे सेंड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो थोड़ा सा वेट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो जस्ट ब्लैक क्लॉथ में हमारा जो फोटो है वो एक क्लब में आ चुका है, मतलब कि क्लब का बैकग्राउंड हमारा सेट हो गया और क्लॉथ भी हमारा चेंज हो गया, ब्लैक कलर में आ चुका। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे खुद से भी कर सकते हो, सिर्फ आपको जैसा भी चाहिए वैसा आप यहाँ पे लिख के सेंड कर दो एंड आपको उस टाइप का फ़ोटो बन जाएगा। देन फ़ोटो को आप यहाँ पे सेव कर लेना। सेव करने का तरीका मैंने आपको दिखा ही दिया था। अब ना आप अपने फ़ोटो में अपना फेस को भी कंट्रोल कर सकते हो। लाइक अगर आपको स्माइलिंग फेस चाहिए तो आप यहाँ पे स्माइलिंग फेस या फिर हैप्पी मूड इस टाइप का कुछ वर्ड लिख सकते हो। उसके बाद सराउंडिंग का चीज़ें आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना, जैसे कि मैं यहाँ पे स्टैंडिंग इन फील्ड इस बार लिख देता हूँ, उसके बाद सेंड कर देना है। फिर आप यहाँ पे देख पाओ कि आपका जो फेस है वो भी जस्ट यहाँ पे चेंज हो गया, मीन्स कस्टमाइज हो रहा है। आपने यहाँ पे हंसने वाला लिखा था तो फेस यहाँ पे हंस रहा है, और ये हमें ग्राउंड में चाहिए था तो ग्राउंड में भी आ गया, मतलब क्लॉथ चेंज हो जा रहा है, फेस चेंज हो जा रहा है, फेस नहीं चेंज हो रहा है, आई मीन फेस का आप एक्सप्रेशन चेंज कर सकते हो यहाँ पे। ठीक है, तो मतलब जिस भी टाइप का आपको अपना फ़ोटो को एडिट करवाना होगा वो जस्ट आप यहाँ पे लिख के सेंड कर दो एंड आपका फ़ोटो एडिट हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो।